दोस्तों, हम सभी अपने किचन में नींबू का इस्तेमाल करते हैं। नींबू जो टेस्ट में खट्टा होता है, जो हमारे खाने को टेस्टी बनाता है। किसी भी खाने में अगर आपने खटाई नहीं डाली और उसमें आप नींबू का रस डाल देते हैं, उसका टेस्ट ही बदल जाता है और बड़ा ही टेस्टी खट्टा स्वाद हो जाता है। वो खाने में बहुत अच्छा होता है। ये नींबू आपको स्वास्थ्य के बहुत सारे लाभ देता है। ये नींबू आपको रूप सौंदर्य प्रदान करता है। ये नींबू आपको तंत्र बाधा, नजर टोक से मुक्ति दिलाता है और साथ में धन समृद्धि के मार्ग खोल देता है। अचानक धन के रास्ते खोल देता है। किया कराया समाप्त हो जाता है। आपके ऊपर से कैसी भी नजर बंधन टोक लगी है, सब हटती चली जाती है। आज आपको नींबू के कुछ ऐसे ही चमत्कारिक उपाय देने जा रही हूँ। टोटके कह लीजिए, उपाय कह लीजिए, दैनिक जीवन से जुड़े, जिन्हें आप कर लेते हैं तो आप हर तरह का सुख इनसे प्राप्त कर सकते हैं, मात्र 1 रुपए के नींबू से। राधे राधे, नमस्कार। मैं आपकी एस्ट्रो दोस्त astrologer archana gupta ज्योतिष के सरल उपाय में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे अपने पूरे परिवार के साथ। ऐसे ही स्वस्थ और प्रसन्न बने रहें, ऐसी आप सभी के लिए मंगल कामना करती हूँ। दोस्तों, हमारा किचन, हमारा रसोई घर जो मसालों से भरा हुआ है और तंत्र शास्त्र में इन चीज़ों का बड़ा महत्व है। तंत्र मंत्र क्रियाएं, इन छोटे से उपायों से भी हम अपने जीवन में सुख समृद्धि के मार्ग खोल सकते हैं। किया कराया, नजर टोक सब कुछ दूर हो जाती है। आज सबसे पहले मैं बात करूंगी आपके पाचन की। अगर आपको बहुत ज़्यादा इंडाइजेशन रहता है तो सुबह आप गुनगुने पानी में आधा नींबू निचोड़िए, चुटकी भर काला नमक डालिए, 2 चुटकी इसमें काली मिर्च डालिए और इसको आपको खाली पेट पीना है। 10 मिनट में ही आपको इससे आराम आ जाएगा। अपच की समस्या आपकी समाप्त हो जाएगी और इसको खाने के बाद तुरंत आपको इस तरह से गुनगुने पानी में लेना है। बहुत ज़्यादा आपको ऐसा लग रहा है घबराहट, बेचैनी, आपको लग रहा है कि आपके गैस चढ़ी जा रही है बुरी तरह से, आपको घबराहट, बेचैनी, पसीना सा आ रहा है, गुनगुना पानी ले लीजिए, आधा नींबू निचोड़िए, भुना हुआ पिसा हुआ जीरा डालिए, 2 चुटकी इसमें आपको खाना सोडा डालना है और 2 चुटकी इसमें आपको सेंधा नमक डालना है। मिश्रण तैयार कीजिए और उस रोगी व्यक्ति को पिला दीजिए। 10 मिनट के अंदर ही उसको तुरंत आराम आ जाएगा। उसे तेज डकारों के साथ में हल्कापन महसूस होगा और शांत हो जाएगा आपका पेशेंट। अगर यही नींबू आप खाने के बाद में अपना थोड़ा सा अगर रूटीन बना लेते हैं कि खाने के बाद आपने थोड़ा सा गुनगुना पानी लेना, उसमें नींबू निचोड़ कर पी लेते हैं, तो ये भी इंडाइजेशन को आपको दूर करता है। वेट लॉस के लिए आपको इस नींबू में आपको गर्म पानी लेना है। इसमें नींबू जितना गर्म आप पी सकते हो, अच्छा गर्म होना चाहिए। नींबू निचोड़िए, 1 चम्मच शहद डालिए और इसको घूट घूट करके आप चाय की तरह से पीते हैं, ये आपका वेट लॉस करता है।
अब बात कर रही हूँ नहाने के पानी में। बहुत सारे लोगों को शरीर से दुर्गंध आती है, बहुत सारी स्मेल आती है पसीने की। तो ऐसे व्यक्ति अगर आधा नींबू अपने पानी में निचोड़ लेते हैं और इस पानी से नहाना शुरू करते हैं तो शरीर में कैसी भी दुर्गंध आ रही है, स्मेल आ रही है, वो दूर होने लगती है। जिस व्यक्ति के शरीर से पसीने की दुर्गंध आ रही है यानी कि उसका राहु केतु खराब हो चुका है और राहु केतु ही उसको शरीर से स्मेल यानी दुर्गंध दे रहे हैं। ऐसे व्यक्ति को डेली स्नान करना चाहिए और नींबू डालकर स्नान करेंगे तो देखिएगा तुरंत उनको कितना बेनिफिट मिल जाएगा। इसी नींबू को अगर आप फेस पैक बनाते हैं, जैसे ग्लिसरीन आती है मार्केट में, इजीली मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है, इसमें थोड़ा सा नींबू निचोड़ते हैं। जैसे आपने 1 चम्मच ग्लिसरीन ली, आधा चम्मच इसमें नींबू का रस और आधा चम्मच इसमें आपने गुलाब जल डालकर सर्दियों के दिन में आप इसको रात के समय लगाकर सो जाते हैं। किसी भी तरह से आपको पूरी गर्मी सर्दियों में स्किन किसी भी तरह से फटती नहीं है, झुलसती नहीं है और स्किन में ताजगी बनी रहती है, स्किन आपकी ग्लो करती है। नींबू के रस को अगर थोड़ा सा बेसन ले लीजिए, इसमें थोड़ा सा नींबू निचोड़ लीजिए, 2-3 बूंद इसमें आप गुलाब जल डालिए, एक चुटकी हल्दी डालिए और थोड़ा सा इसमें आप मलाई डाल दीजिए, जो हम दूध में उतरती है मलाई फेंट के। अगर आप इसका फेस पैक बनाकर चेहरे पर लगाते हैं, हफ्ते में एक दिन लगाते हैं, अपने हाथ पैरों पर भी लगाते हैं, तो किसी भी तरह के आपके एक्स्ट्रा बाल निकल रहे हैं चेहरे इत्यादि पर या हाथ पैरों पर आपके एक्स्ट्रा बाल निकल रहे हैं या स्किन डेड स्किन है, ये निकल जाती है और चेहरा आपका बेहद ग्लो करने लगता है। तो ये थे कुछ आपके ब्यूटी टिप्स और ये थी आपकी हेल्थ इश्यूज के लिए। अब बात कर रही हूँ अपनी समृद्धि के लिए, नजर टोक के लिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके घर में किसी ने नजर टोक लगा दी है, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि चलता हुआ काम धंधा आपका बंद हो रहा है, तो ये तो जग विदित है कि आपको 7 हरी मिर्ची एक नींबू के साथ बांधनी है। तो आपको नीचे 3 मिर्ची, बीच में एक नींबू और 4 मिर्च ऊपर, और इसको काले धागे में पिरोकर नीचे गांठ लगानी है, ऊपर से धागा बांधकर मेन गेट पर आपको टांगना शुरू करना है। चाहे आप इसे मंगलवार को टांगे या शनिवार को। और अगर आपने मंगलवार को टांगी है तो मंगलवार को ही हटाएंगे और शनिवार को टांगी तो शनिवार को इसे ले जाकर किसी भी चौराहे पर फेंक कर आनी है, इधर उधर आपको नहीं फेंकना है। तो किसी भी तरह का किया कराया नजर टोक आपकी इससे ही समाप्त होने लगती है। यही प्रयोग अपनी आप दुकान पर करेंगे, सेल्स वाली जगह पर, तब भी इससे भी आपके घर में दरिद्रता नहीं आती है। माता महालक्ष्मी की बहन है दरिद्रता, वो घर में प्रवेश नहीं करती है और आपके घर में किसी भी तरह की नजर टोक नहीं लगती है। अब मान लीजिए आप ये उपाय नहीं करते हैं, नजर टोक लगी है, बच्चा बहुत रो रहा है या कोई बीमार व्यक्ति है, दवाइयाँ नहीं लग रही हैं, बार बार आप डॉक्टरों पर चक्कर लगाकर परेशान हैं, एक पीला नींबू ले लीजिए, इस पर काले कलर के पेन से आपको लिखना है 307, 307 लेकर आपको उस व्यक्ति के ऊपर से 7 बार नीचे 7 बार ऊपर, इस तरह से आपको उसको उसार लेना है उस व्यक्ति के, रोगी व्यक्ति के। अब इसके 4 टुकड़े करने हैं, आपको नीचे से जुड़ा छोड़ देना है। 4 टुकड़े करके इसको आप किसी भी चौराहे पर ले जाइए और चारों रस्तों में फेंक कर, अलग से टुकड़े तोड़कर वहां पे चारों रस्तों में फेंक कर सीधे घर आइए। अगर कोई आपको आवाज़ लगाता है तो आपको रुकना नहीं है, पलट कर नहीं देखना, सीधे घर आइए। और जो व्यक्ति इसके लिए कर रहा है उसको तुरंत आकर हाथ पैर धो लेने हैं, मुंह भी धो लेना है, पलट कर नहीं देखना है। क्योंकि अक्सर का जब हम तंत्र का प्रयोग करते हैं तो ये अदृश्य शक्तियां हमें आवाज़ देती हैं पलटवार करने के लिए, तो आपको ये पलट कर नहीं देखना है और तत्काल गति से उसी क्षण से उस व्यक्ति को राहत मिलना शुरू हो जाता है। अगर किसी के ऊपर कुछ किया कराया है तो कैसे पता करें कि इस व्यक्ति पर कुछ किया कराया है? तो एक आपको कांच का गिलास ले लेना है, इसके अंदर एक साफ सुथरा बिल्कुल शुद्ध नींबू डाल देना है, उस व्यक्ति के सिरहाने रख दीजिए। डेली इसका पानी चेंज करिए और नींबू इसी में पड़ा छोड़ दीजिए। अगर ये नींबू सड़ने लगता है, देखिए 15 दिन तक नींबू पानी में पड़ा हुआ कुछ भी नहीं बिगड़ता है। अगर ये नींबू खराब हो रहा है, समझ जाइए कि इसके ऊपर कुछ बड़ा तंत्र क्रिया की गई है। अगर ठीक रहता है तो आपको डरने की आवश्यकता नहीं है, इस व्यक्ति पर कोई उतारा किसी भी तरह का नहीं किया गया है। और अगर ऐसा हो रहा है तो तुरंत तत्काल गति से किसी भी हनुमान मंदिर में जाइए, जहां इस तरह के उतारे किए जाते हैं वहां ले जाइए। खुद से कोई उतारा इस तरह से मत कीजिए, क्योंकि ये शक्तियां बड़ी पावरफुल होती हैं। तो कोई भी ऐसा उतारा जानता है तब उसी के पास जाइए, या फिर किसी काली मंदिर में जाइए, फिर किसी हनुमान मंदिर में जाइए, वहां पर इस व्यक्ति का झाड़ा लगवाइए। ये नींबू अगर आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं और आपको ये डर है कि मैं पता नहीं इंटरव्यू में सफल होऊंगा या नहीं होऊंगा, एक पीला नींबू लीजिए, 4 लौंग लीजिए, इसमें 4 लौंग खोस दीजिए, नींबू के अंदर घुसा दीजिए। पहले पड़ने वाले उस हनुमान मंदिर में जाइए, हनुमान जी के चरणों में रखने के बाद अपना नाम, अपने पिता का नाम, गोत्र, निवास स्थान और अपनी कामना कि इस इंटरव्यू में आपको सफलता मिल जाए, किसी भी तरह की अला बला आपके साथ ना जाए। हनुमान चालीसा का पाठ करके इसको जो चरणों में आपने रखा है, इस नींबू को उठाइए और अपनी पॉकेट में रख लीजिए। अब जहाँ इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं वहाँ अक्सर कर चीज़ें बाहर निकाल दी जाती हैं, तो कुछ भी अपने साथ कोई ऐसा कोई बैग वगैरह ले जाइए, उसमें ले जाकर गेट के पास ही कहीं रख दीजिए और अपने इंटरव्यू दीजिए। देखिए आप सफल हो जाएंगे उस इंटरव्यू में ज़रूर। इसी तरह से दोस्तों अगर आपकी दुकान पे भी नज़र लगी हुई है तो ये अगेन यही नंबर लिखना है आपको 307, और पूरे दुकान में आपको घूम घूम कर जितनी भी दीवारें हैं सभी दीवारों से टच कराकर इस नींबू को आपको ले जाना है। और ये प्रक्रिया आपको शाम के समय ही करनी है, दिन में नहीं करनी है, शाम के समय करनी है। सभी दीवारों से टच कराइए, मेन गेट से भी टच कराइए, यानी जो आपका शटर होता है दुकान बंद करने वाला उससे टच कराइए। 4 टुकड़े कीजिए, 4 दिशाओं में फेंक कर वापस आ जाइए। देखिएगा कि कैसी भी नजर टोक तंत्र बाधा होगी दूर हो जाएगी।
इसी नींबू को आप अपनी जेब में डालकर ले जाते हैं। 4 लौंग लगी हुई इसको 4 लौंग लगाकर नींबू को कहीं भी ले जा रहे हैं, जैसे आप सगाई संबंध के लिए बात करने जा रहे हैं, आपको लगता है कि कोई टोक लगा देता है, या आप किसी डॉक्टर पे जा रहे हैं और आपको लगता है कि पता नहीं आप घबराहट महसूस कर रहे हैं, पता नहीं कुछ निकल आएगा, बीमारी में कहीं ऐसा ना हो जाए वैसा ना हो जाए, डर लग रहा है आपको। ये नींबू पहले हनुमान जी के चरणों में अपने घर के मंदिर में रख दीजिए। हनुमान चालीसा का पाठ करके हनुमान जी से कहिए कि वो आपको शक्ति प्रदान करे। इस नींबू को अपनी जेब में रख ले जाइए। घर लौटते समय वापस किसी बाहरी, अपने घर के बाहरी किसी पेड़ झाड़ी में छोड़कर घर के अंदर आ जाइए। सभी तरह के दो आपके जो डर है उसे समाप्त करता है। किसी तरह का भी तंत्र बाधा आपके ऊपर नहीं होने देता है। कोई भी अलावला आपके अर्ध गिर्द आती भी नहीं है। एक नींबू आता है बाजार में जिसमें बीच में एक धारी बनी होती है, बहुत कम मिलता है, रेयर मिलता है ऐसा नींबू, बिल्कुल साफ सुथरा ऐसा नींबू जिसके बीच में धारी बनी होती है। इस नींबू को आप किसी भी शुक्रवार को लाइए और एक लाल कपड़े पर इसको स्थापित करके माता माँ लक्ष्मी के समक्ष रख दीजिए। और जैसे आप डेली अपनी पूजा पाठ करते हैं वैसे पूजा पाठ करिए। 21 दिन तक वही रखा रहने दीजिए और आप लक्ष्मी जी का जो भी बीज मंत्र आप जाप करते हैं इस नींबू के ऊपर आप करते जाइए। अगर आप लक्ष्मी जी का कोई बीज मंत्र नहीं कर रहे हैं तो ओम श्रीम श्रीये नमः इस मंत्र का आप जाप डेली करिए, एक माला। 21 दिन बाद इस लाल कपड़े में बांधिए इस नींबू को और अपने धन स्थान पर रख लीजिए। देखिएगा चमत्कारिक रूप से आपके धन की आवक बढ़ने लगेगी, धन समृद्धि के मार्ग खुलेंगे और धन धान्य की आपके जीवन में वृद्धि होने लगेगी। नींबू अगर आप चाहते हैं कि आपको जुआ, सट्टा, लॉटरी सभी तरह से आपको धन की प्राप्ति हो, यानी अचानक धन की प्राप्ति हो, तो ये लगातार आपको 41 शनिवार करना है, यानी हर शनिवार कम से कम आपको ये 41 शनिवार, इसका मतलब है कि आपको कम से कम ये 5 से 6 महीने इस प्रयोग को करना है। हर शनिवार आपको एक नींबू लेना है। इस नींबू को आप अपने सिर से 7 बार उल्टा घुमाकर इसको अपनी ये बोलकर कि आला वाला आधा वाधा मेरे से दूर रहें और मेरे जीवन में अपार धन समृद्धि के मार्ग खोल दें, पीपल की जड़ में दबाना शुरू कर दीजिए। देखिएगा आपके लिए अचानक धन समृद्धि के मार्ग खुल जाएंगे। अचानक जुआ, सट्टा, लॉटरी और आपके लिए कोई आपने पहले से कुछ ऐसा कहीं पैसा लगाया वो पैसा वापस आ जाएगा, अटका हुआ रुका हुआ धन आपके पास आने लगता है। ये लगातार आपको 41 शनिवार करना होगा, बीच में छूटना नहीं चाहिए। आप इसे करते जाते हैं तो यकीन मानिए कि ये आपके ऊपर, ये आपके जो धन है, अचानक धन की प्राप्ति आपको कराने लगता है।
मैं कहूँगी आपसे कभी भी किसी दूसरे के यहाँ से नींबू मांग कर मत लाइए, हमेशा खुद बाजार से खरीद कर नींबू का इस्तेमाल कीजिए। किसी के यहाँ रखा हुआ नींबू मत मांगिए। खुला हुआ नींबू जब बहुत देर तक रखा रहता है तो उसे भी इस्तेमाल मत कीजिए, क्योंकि नींबू बहुत जल्दी, जैसे नमक निगेटिविटी को पकड़ लेता है, नींबू भी निगेटिविटी को पकड़ लेता है। तो नींबू बहुत देर तक खुला रखा है उसे मत इस्तेमाल कीजिए, किसी से मांग कर मत लाइए। और एक सबसे बड़ी बात, अपने किचन में भी, अपने घर में भी जब आप नींबू रखते हैं तो नींबू मिर्ची को एक साथ मत रखिए, इन दोनों को सेपरेट जगह पर रखिए। मिर्च तीखी होती है जो कि सूर्य और बुध की होती है, नींबू जो कि बृहस्पति भी होता है, जो कि हमारी नजर उतारे यानी कि शनि का भी काम करता है। तो इन दोनों को अलग रखिए, अलग अलग डिपार्टमेंट में रखिए, जिससे कि आपके घर में दरिद्रता प्रवेश ना करे, अलक्ष्मी आपके घर में प्रवेश ना करे। क्योंकि कहते हैं कि नींबू मिर्ची इसलिए टांगी जाती है कि जिससे कि माता महालक्ष्मी की बहन दरिद्रता आपके घर में प्रवेश ना करे। और जब इनको आप मिक्स करके रख देंगे तो दरिद्रता अपने आप खिंचकर आपके घर में आएगी। यह है नींबू के अचूक प्रयोग और टोटके। आप इन्हें आजमाइए और इनसे लाभ उठाइए। इनसे कितना लाभ मिला है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर बताइए। चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या पहली बार मुझसे जुड़ रहे हैं, वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि कैसा लगा और इसके साथ में शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। कुंडली का विश्लेषण कराना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नंबर दिया हुआ है, कॉल या व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं इस नंबर पर और जान सकते हैं क्या है प्रक्रिया, क्या है प्रोसीजर हमसे जुड़ने के लिए। साथ में किसी अन्य विषय पर वीडियो चाहे वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, आप भी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, इन उपायों को करके अपने जीवन से कष्टों को से मुक्ति प्राप्त कर सकें, ऐसी कामना के साथ में आपसे विदा लेती हूँ। राधे राधे।